एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। आज बना रहे हैं तीज स्पेशल अनरसा की गोली। तो इसके लिए यहाँ पे एक कटोरी हम पानी लेंगे, उससे आधा कटोरी हम चीनी डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बनाना बहुत ही आसान है, तो सोचिए आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ। तो ये देखिए चीनी जो है अच्छे से घुल चुका है। तो यहाँ पे हम चावल का आटा लिए हैं, इसी कटोरी से सारा जो है हम नाप किए हैं। तो इसे आधा डालेंगे, फिर अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद पूरा डाल देंगे। इसमें और बाकी चीज़ ऐड नहीं करेंगे, जैसे मैदा वगैरह कुछ भी आदमी ऐड करता है। तो ये चावल से ही बनाएँगे और काफ़ी अच्छा बन के तैयार होता है। तो ये देखिए इस तरह से गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम होना चाहिए। तो हमारा जो है तैयार हो गया है, तो इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे थाली में निकाल लिए हैं, ये काफ़ी अभी गर्म है। तो इसे छोड़ देते हैं दो तीन मिनट के लिए, ठंडा हो जाएगा। तो देखिए ये ठंडा हो चुका है, इसमें डाल देंगे थोड़े से हम तेल डाल देंगे, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिलाते हुए अच्छे से मसलेंगे पाँच मिनट तक। इसका डो जो है बहुत ही एकदम से सॉफ्ट होना चाहिए। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट दिख रहा है। तो मैंने थाली में तेल वगैरह नहीं लगाई थी, इसलिए थोड़ा बहुत चिपक गया है। यहाँ पे तिल लिए हैं, तो इसे इस तरह से छोटे-छोटे करके और तिल में इसे अच्छे से ये देखिए इस तरह से लगा देंगे। इसी तरह से आप मावा के भी बना सकते हैं। इधर तेल जो है गरम हो चुका है। गैस के फ्लेम इसे मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही इसे अच्छे से कलर आने तक पकाएंगे। तो देखिए थोड़ा बहुत तिल जो है छूट जाता है, कोई बात नहीं है। इसे पलट देंगे और इसे पलटते हुए ही गोल्डन होने तक पूरा पकाएंगे अच्छे से। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर जो है चेंज होने लगा है।
और आप देख सकते हैं अनारसा जो है गोली कितना अच्छा से पका है, बिल्कुल फट जाए तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एकदम से बन के रेडी होता है, बिल्कुल मार्केट के जैसा। तो देखिए अच्छे से पक चुका है तो इसे हम निकाल लेंगे। आशा करती हूँ आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये देखिए इसे हम निकाल लेंगे। बहुत ही ज़्यादा एकदम बनाना आसान है तो आप लोग भी बनाइए, आप लोग को भी बहुत पसंद आएगा। और तीज में तो ज़रूर ही बनाया जाता है। तो ये देखिए बन के पूरा रेडी हो गया है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए बाय बाय।